आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी आफ इंडिया में साइन नियूज जानिये इस साल कब पर रही है धैरव अश्टमी भैरव अश्टमी की कथा पूजन विजी पौरानिक कथा जानिये विस्तार से आप देख, सुन और पर रहे है समाचार एजेसी ओफ इंडिया की साई न्यूज के धर्म प्रभाग में विभिन जानकारियों के संबंध में भैरव अश्टमी जिसे भैरव अश्टमी, भैरव जैंती, काल भैरव अश्टमी और काल भैरव जैंती के रूप में भी जाना जाता है एक हिंदू पवित्रती थी और दिन है जो देवता भैरव, भगवान शिव के एक दरावने और क्रोधी अवतार के प्रकट होने के उपलक्षे में मनाया जाता है ये हिंदू महीने कार्तिक दक्षिन भारतिय अमावस्यान्त केलेंदर के अनुसार, हर महीना एक ने चंद्रमा के साथ समाप्थ होता है अथ्वा मार्गशीर्श उत्तर भारतिय पूर्निमान्त केलेंदर के अनुसार, हर महीना एक पूर्निमा के साथ समाप्थ होता है में कृष्ण पक्ष के वानिंग चंद्रमा के पक्वारे में आठवे चंद्र दिवस अर्थात अश्टमी को परता है दोनों योजनाव से भैरव अश्टमी नवंबर दिसंबर जनवरी में एक ही दिन परती है कालाश्टमी नाम का उप्योग कभी कभी इस दिन को संदर्भित करने के लिए किया जाता है लेकिन यह कृष्ण पक्ष में किसी भी अश्टमी को भी संदर्भित कर सकता है जो सभी भैरव के लिए पवित्र दिन है अगर आप भगवान काल भैरव अत्वा देवादिदेव महादेव भगवान शिव जी की अराधना करते हैं और अगर आप भगवान शिव अत्वा भगवान काल भैरव जी के भक्त तो कमेंट बाक्स में ओम नमशिवाई जै काल भैरव लिखना न भूली जानिय भैरव अश्टमी के संबंध में क्या है दंतक था जानकार विद्वानों के अनुसार दरसल भैरव को भगवान शिव के क्रोध का एक रूप माना गया है शिव पुरान के अनुसार देवता ब्रम्हा और विश्णू एक दूसरे पर अपनी श्रेष्टता के बारे में बहस में लगे हुए थे जब ब्रम्हा ने अनीती का सहारा लिया और विश्णू पर अपनी जीत की घोशना की तो शिव प्रकत हुए और भैरव को बनाया जिन्होंने ब्रम्हा के पांच सिरों में से एक को कात दिया ब्रम्हा ने उनके द्वारा की गई अनीती के लिए शिव से क्षमा मांगी और वह और विश्णू एक लिंगम के रूप में भगवान शिव की पूजा में लगे रहे उधर ब्रम्हा जी का सिर्फ भैरव जी की बाई हथेली पर चिपका हुआ था क्योंकि उन्हें सबसे विद्वान ब्राहमन ब्रम्हा की हत्या का पाप लगा था जिसे ब्रमेत्या या ब्राहमन हत्या कहा जाता है ब्रह्मा हत्या के पाप का प्रायश्चित करने के लिए भैरव को एक कपाली का वरत लेना परा जिसका अर्थ होता है मारे गए व्यक्ति की खोपरी को अपने भीक्षापात्र के रूप में लेकर भीक्षातन के रूप में दुनिया भर में घूमना भैरव जी का पाप अंतह तब समाप्थ हुआ जब वे पवित्र शहर वारांसी पहुचे जहां उन्हें समर्पित एक मंदिर अभी भी मौजूद है। वही क्षेत्रिय परंपरा में माना जाता है कि भैरव जी के रूप में शिव जी को हिंदों के बीच कानून और अनुशासन बनाए रखने का कारे सौपा गया है जो वारांसी शहर में उनके उद्धार से संबंधित है जहां हिंदों के अंतिम संसकार पवित्र नदी गंगा मे उनके पापों और अच्छे कर्मों की जवाबदही के साथ किये जाते है अब जानिये काल भैरव जी के पौरानिक कथा एक प्रचलित कथा के अनुसार यह कहा जाता है कि भगवान शंकर ने इसी अश्टमी के दिन ब्रहा के अहंकार को नश्ट किया था उनके ही रक्त से भै अश्टमी वरत के रूप में मनाया जाता है कहा जाता है कि जब दुनिया की शुरुआत हुई थी तो एक बार स्रिष्टी के रचीता ब्रहा जी ने भगवान शंकर की वेश बूशा और उनके गनों के रूप को देखकर शिव जी को कुछ तिरसकार पूर्न शब्द कह दिय थे स्वें तो शिव जी ने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया किन्तु उसी समय उनके शरीर से क्रोध से कापता हुआ और एक विशाल छरी लिए हुए भैंकर शरीर प्रकट हुआ क्रोधित होकर व ब्रह्मा जी को चोट पहुचाने के लिए आगे आए ब्रह्मा ने जब यह देखा तो व भैभीत हो गए शंकर जी से क्षमा याचना करने पर शंकर जी की मज़िस्थता के बाद ही उनका व अफ्तरित शरीर शांथ हो सका रुद्र से उत्पन इस शरीर को महा भैरव का नाम मिला बाद में शिव जी ने उन्हें अपनी पुरी काशी का महापौर नियुक्त किया कहते हैं कि भैरव जी की पत्नी देवी पारवती का ही अफ्तार है जिनका नाम भैरवी ए जब भगवान शिव ने अपने अंश से भैरव को प्रकत किया तो उन्होंने माता पारवती से भी एक ऐसी शक्ती उत्पन करने को कहा जो भैरव की पत्नी बन सके तब माता पारवती ने अपने अंश से देवी भैरवी को प्रकत किया जो शिव के अवतार भैरव की पत्मी है भैरवनाथ की पूजा विशेश कर रात में ही की जाती है भैरव अश्टमी काल की याद दिलाती है इसलिए कई लोग मृत्यू के भै से मुक्ती पाने के लिए भैरवनाथ जी की उपासना करते है जानकार विद्वान बताते है कि भैरव अश्टमी पर भैरव, शिव और पारवती की प्रार्थना पूजा और कथा के साथ पूरी रात जागरन किया जाता है मजरात्री में शंक, घंतिया और होल बजाकर हैरव की आरती करनी चाही सुबह सनान करने के बाद भक्त, विशेश रूप से शिव पूजक शैव अपने मृत पूर्वजों को तरपन और तरपन करते है फिर भैरव, शिव, शिव की पतनी पार्वती और भैरव के वाहन पशुवाहन, श्वान की पूजा फूलो और मिठायों से की जाती है श्वानों को प्रसाद के रूप में दूद, मिठाई, दही और अनेक हादे पदार्ख भी दिये जाते है यदि भैरव, अश्टमी, रविवार या मंगलवार को परती है, जो भैरव को समर्पित पवित्र सप्ताह के दिन है, तो यह दिन अधिक पवित्र माना जाता है भैरव जी की पूजा विशेश रूप से सफलता, धन, स्वास्थय और बाधा निवारन के लिए की जाती है कहा जाता है कि भैरव अश्टमी का पालन करने से भक्त पाप और मृत्यू के भै से मुक्थ हो जाता है भैरव अश्टमी जम्मू कश्मीर में त्रिकुटा परवत पर विराजी माता वैशनो देवी पहारियों में भैरव प्रसाद मंदिर में मनाई जाती है इस दिन काल भैरव की एक छवी सोने या चांदी में बनाई जाती है और पानी से भरे पीतल के बरतन में विसरजित की जाती है और सभी शास्त्रिय प्रार्थनाओं के साथ पूजा की जाती है जैसा की शिव के लिए किया जाता है फिर पूजा करने वाले पुजारियों को उपहार दिये जाते है अगर आप भगवान काल धैरव अत्वा देवादिदेव महादेव भगवान शिव जी की अराधना करते हैं और अगर आप भगवान शिव अत्वा भगवान काल भैरव जी के भक्त है तो कमेंट बाक्स में ओम नमशिवाई जै काल भैरव लिखना न भूली यहां बताए गए उपाई, लाब, सलाह और कथन आदी सिर्फ मान्यता और जानकारियों पर आधारित है यहां यह बताना जरूरी है कि किसी भी मान्यता या जानकारी की समाचार Agency of India के द्वारा पुष्टिन नहीं की जाती है यहां दी गई जानकारी में नहित जानकारी विभिन माज्यमों, जियोतिशियों, पंचांग, प्रप्चनों, मान्यताओ, धर्मगरंथों, दंत कथाओ, किम्व दंतियों आधी से संग्रहित की गई है आपसे अनुरोज है कि इस वीडियो या आलेख को अंतिम सत्य अत्वा दावा ना माने एवन अपने विवेक का उप्योग करे समाचार Agency of India पूरी तरह से अंधविश्वास के खिलाफ ए किसी भी जानकारी या मानेता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशिश्गे से सलाह ले अगर आपको समाचार Agency of India में खबरे आदी पसंद आ रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर वा सब्सक्राइब अवश्य करे हम नई जानकारी लेकर फिर हाजिर होगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जय हिंद हम आप तक कम रही हो आपको समॉस्वारी जाते की लिए जाइक, योग detector आपको भी कि एसे शेलेग झालाइब एद रही होept